हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं हाइब्रिडाइजेशन के बारे में, यानी कि संकरण के बारे में, जो कि आपकी B.Sc part first year university of Kota के सिलेबस सिलेबस के फर्स्ट यूनिट का पार्ट है। जैसा कि हाइब्रिडाइजेशन या संकरण के बारे में आप सबने विगत कक्षाओं में या पिछली कक्षाओं में पढ़ा है, यहाँ हम आपकी यादें ताज़ा कर देते हैं। क्या होता है हाइब्रिडाइजेशन? जब किसी परमाणु के लगभग समान ऊर्जा वाले विभिन्न कक्षक परस्पर मिलकर अथवा विलय होकर अपनी ऊर्जाओं का पुनर्वितरण करके उतनी ही संख्या में समान ऊर्जा तथा समान आकृति के सर्वथा नए कक्षक बनाते हैं, तो ऊर्जाओं के पुनर्वितरण की इस क्रिया को संकरण और इस प्रकार के बने कक्षक को हम क्या कहते हैं? संकरित कक्षक कहते हैं। मतलब जितने प्रकार के कक्षक होंगे आपस में विलय होंगे, अपने ऊर्जाओं का पुनर्वितरण करेंगे तथा उतने ही नए कक्षक बनाएंगे जिनका आकार, आकृति और ऊर्जा लगभग क्या होगा, बराबर होगा। इस प्रकार की जो एक क्रिया होती है उसको तो हम कहते हैं संकरण। तथा जो नए कक्षक बने हैं पुराने कक्षकों के आपस में ऊर्जाओं के वितरण से जो नए कक्षक बने हैं जो कि समान ऊर्जा, आकृति और आकार के हैं, उन कक्षकों को हम कहते हैं संकरित कक्षक। अब देखिए संकरण जो होता है, ये जो प्रोसेस होती है उसके कुछ रूल्स होते हैं, उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, एक ही परमाणु अथवा आयन के लगभग समान ऊर्जा के कक्षक ही आपस में संकरित हो सकते हैं। मतलब उनमें ऊर्जा लगभग लगभग समान होती है। जैसे एस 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 कक्षक आपस में संकरित होकर नए कक्षक बना सकते हैं। एस और पी कक्षक जिनकी ऊर्जाओं में लगभग लगभग समानता होती है वो आपस में संकरित होकर कक्षक बना सकते हैं। मतलब जो कक्षक आपस में संकरित हो रहे हैं उनके ऊर्जाओं में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, वो लगभग लगभग समान ऊर्जा के कक्षक ही आपस में मिलकर नए संकरित कक्षक बनाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम, संकरित कक्षकों की संख्या संकरण में भाग लेने वाले संकरण में जो कक्षक भाग लेते हैं उनकी संख्या के बराबर होती है। मतलब यदि संकरण संकरण में तीन कक्षक भाग ले रहे हैं तो बनने वाले जो संकरित कक्षक होंगे उनकी संख्या भी कितनी होगी, तीन होगी। यदि संकरण में दो कक्षक भाग ले रहे हैं तो बनने वाले नए संकरित कक्षकों की संख्या भी दो ही होगी। अगले बिंदु की बात करते हैं हम, संकरित कक्षक अधिक दिशात्मक होते हैं जिसमें वे प्रबल बंध बनाते हैं। ये देखिए सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है कि संकरित कक्षक दिशात्मक होते हैं और ये कई प्रतियोगिता परीक्षाओं में भी पूछा जाता है कि संकरित कक्षक दिशात्मक होते हैं कि नहीं होते हैं। और दिशात्मक होने की वजह से वो अच्छी तरीके से प्रबल बंध बनाने में सक्षम हो पाते हैं क्योंकि उनको अधिक स्थान मिल जाता है और इस तरीके से दिशात्मक होते हैं कि उनके बीच में जो बाधाएं होती है, त्रिविम बाधा होती है, वो कम से कम होती है। नेक्स्ट पॉइंट, संकरित कक्षक आपस में अधिकतम दूरी पर उपस्थित रहते हैं क्योंकि उनमें उपस्थित इलेक्ट्रॉन तरंगें एक दूसरे को प्रतिकर्षित करती है। हमने कहा कि संकरित कक्षक अधिकतम इस तरीके से दिशात्मक हो जाते हैं, इस तरीके से व्यवस्थित हो जाते हैं कि उनके बीच में जो प्रतिकर्षण है वो कम से कम हो, उनके बीच में जो ऊर्जा है वो कम से कम हो, जिससे कि ऊर्जा जितनी कम होगी उतना ही ज़्यादा वो स्थायित्व बनाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, विशिष्ट संकरण से प्राप्त सभी संकरित कक्षकों की आकृति समान होती है परंतु उनका त्रिविम विन्यास भिन्न होता है। मतलब आकृति हमेशा समान होती है, आकार आकृति लगभग लगभग बराबर होता है, लेकिन त्रिविम विन्यास मतलब त्रिविम में वो किस तरीके से विन्यासित होंगे, किस तरीके से पाए जाएंगे, वो डिफरेंट हो सकता है। उनकी कौन सी दिशा में पाए जाते हैं, कौन से एक्सेस पे पाए जाएंगे, वो सब डिफरेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट, अणु में केंद्रीय परमाणु की संकरित अवस्था, उसकी ज्यामिति तथा उसके बंध कोण का निर्धारण किया जा सकता है। केंद्रीय असंकरित अवस्था से ही किसी भी केंद्रीय परमाणु की ज्यामिति, उसकी क्या जियोमेट्री होगी, उसका क्या बॉन्ड एंगल होगा, क्या बंध कोण होगा, उसका निर्धारण किया जा सकता है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। संकरण में कक्षक भाग लेते हैं, इलेक्ट्रॉन नहीं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ जो संकरण होगा उसमें कक्षक भाग ले रहे हैं, कभी भी इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। अतः संकरण में रिक्त, पूर्ण पूरित व अर्धपूरित कक्षक भी भाग ले सकते हैं। ध्यान देने वाली बात है क्योंकि संकरण में इलेक्ट्रॉन भाग नहीं ले रहे हैं, कक्षक भाग ले रहे हैं। और कक्षक किस तरीके से पाए जा सकते हैं? हो सकता है खाली कक्षक हो, हो सकता है अर्धपूरित कक्षक हो, और हो सकता है कि पूर्ण भरे कक्षक हो। तो उस कंडीशन में तीनों प्रकार के कक्षक संकरण में भाग ले सकते हैं, रिक्त, पूर्ण पूरित और अर्धपूरित। सामान्यतः संकरित कक्षक में एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म तथा सिग्मा बंध का बंधित इलेक्ट्रॉन युग्म ही रह सकता है। ये एक कॉमन चीज है जो कि हमने को याद रखनी है। आगे हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, यानी संकरण के प्रकार। देखिए यहाँ हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की बात करेंगे और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में मोटे तौर पे तीन संकरण पाए जाते हैं, एस पी संकरण, एस पी टू संकरण और एस पी थ्री संकरण। सबसे पहले हम यहाँ लेंगे एस पी थ्री संकरण, जिसे हम कौन सा संकरण कहते हैं, टेट्राहेड्रल। ये सब आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ लिया है, हम यहाँ पे रिवाइज कर लेते हैं। देखिए जैसे ही इस पे विदित हो रहा है एस और पी थ्री, मतलब एक एस, एक एस कक्षक और तीन पी कक्षक, तो इस संकरण में एक एस तथा तीन पी कक्षक, तीन परमाणु कक्षक जिनको हम कह सकते हैं पी एक्स, पी वाई तथा पी जेड, आपस में मिलकर अपनी ऊर्जाओं का वितरण करेंगे और चार नए एस पी थ्री संकरित कक्षक बनाते हैं जो कि ऊर्जा तथा आकृति में समान होंगे। हमने बात ही की थी।
अब देखो, चारों संक्रमित कक्षक त्रिविम में इस तरीके से विन्यासित होते हैं कि उनके बीच में 109 डिग्री और 28 अंश का कोण पाया जाता है। ये अपने को ध्यान रखना होगा हमेशा कि कौन से संकरण में कौन से डिग्री का एंगल पाया जाता है। तो यहाँ पे 109 डिग्री और 28 अंश का कोण पाया जाता है और इस एंगल पर रहते हुए ही उनके बीच में सबसे कम प्रतिकर्षण पाया जाता है, इसी वजह से वो इस एंगल पे पाए जाते हैं। इसलिए इसको और मतलब इस एंगल पे रहते हुए चतुष्फलक के चारों कोनों पर अभिविन्यासित होते हैं। जो चतुष्फलक होता है वो इसकी आकृति हो जाती है, इसलिए चतुष्फल के संकरण भी कहते हैं या इसको हम टेट्राहेड्रल भी कहते हैं, जिसका मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल है सी एच फोर मैथेन। ये देखो एस पी थ्री संकरण के एग्जाम्पल्स के बारे में बात करें तो methane, ethane, carbon tetrachloride, ammonia etcetera है। इन सब में केंद्रीय परमाणु की जो संकरित अवस्था क्या होती है, एस पी थ्री होता है। यहाँ मेथेन अणु का आणविक कक्षक चित्र दिखाया गया है। यहाँ पर देखो one S two, two S two और टू पी टू पाई जाती है कार्बन की जो वो होता है, लेकिन यहाँ जो संकरण की अवस्था में क्या होता है, जो टू एस टू का जो एक इलेक्ट्रॉन होता है वो उत्तेजित होकर पी कक्षक में चला जाता है और ये चार कक्षक क्या करते हैं, आपस में संकरण करते हैं। चारों एस पी थ्री कक्षक 109 डिग्री 28 अंश पर चतुष् समचतुष्फल के रूप में व्यवस्थित रहते हैं तथा चार हाइड्रोजन परमाणु के वन एस कक्षक हाइड्रोजन इनके साथ संकरित कर रहा है तो उसका कौन सा कक्षक हो गया, उनका वन एस कक्षक हो गया। वन एस कक्षक पृथक पृथक अतिव्यापन करके चार सिग्मा बंध बनाते हैं। यहाँ देखिए आप, यहाँ हम बात करें तो देखिए ये जो बंध बन रहा है इनके बीच में कितने डिग्री का एंगल है, 109 डिग्री और 28 अंश का। और जो कार्बन और हाइड्रोजन की जो बॉन्ड लेंथ है वो कितनी है, 1.08 एंगस्ट्रम, ये इसकी लेंथ है। और चारों बंधों के मध्य जो चारों बंध पाए जा रहे हैं उनके बीच में एंगल आ रहा है 109 डिग्री 28 अंश। यहाँ एस एस पी थ्री क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हाइड्रोजन का तो एस कक्षक है और इसके एस पी थ्री कक्षक इसमें संकरण में भाग ले रहे हैं, तो कौन सा हो रहा है, एस एस पी थ्री संकरण पाया जा रहा है। अब हम आगे बात करेंगे एस पी टू संकरण, जिसे हम ट्राइगोनल हाइब्रिडाइजेशन भी कह सक कहते हैं या त्रिकोणीय संकरण कहते हैं। जैसा नाम से विदित है एस और पी टू, मतलब एक एस कक्षक और दो पी कक्षक जो कि पी एक्स और पी वाई होते हैं, मिलकर आपस में ऊर्जाओं का पुनर्वितरण करके तीन नए समान ऊर्जा तथा समान आकृति के एस पी टू संकरित कक्षक बनाते हैं, जो कि आपस में 120 डिग्री के कोण पर एक समतलीय त्रिभुजी आकृति में विन्यासित होते हैं, मतलब कोप्लेनर ट्रायंगल, मतलब एक त्रिभुजाकार आकृति में अभिविन्यासित होते हैं। देखो तीन आपस में इस तरीके से बंद बनाएंगे, एस पी टू, एक एस और दो पी इस तरीके से हो जाएंगे कि इनके बीच में कितने डिग्री का एंगल हो जाएगा, 120 डिग्री का एंगल हो जाएगा। और इस तरह से विन्यासित होने पर इनके बीच में अधिकतम दूरी होती है और रिपल्सन कम से कम होता है। यदि इन कक्षकों को बाह्य सिरों से मिलाया जाए तो एक समबाहु त्रिभुज बनता है, अतः इसे क्या कहते हैं, त्रिकोणीय संकरण भी हम कहते हैं। और इसके एग्जाम्पल है एथीन, प्रोपीन, ग्रेफाइट आदि में कार्बन की sp2 संकरण अवस्था पाई जाती है। ये देखिए, ये एक एथीन का आणविक कक्षीय चित्र है। सबसे पहले इससे समझते हैं हम, ये C S two C S two ये होता है, दोनों में कार्बन परमाणु का sp2 संकरण अवस्था होते हैं। प्रत्येक कार्बन परमाणु के पास तीन sp2 संकरित कक्षक और एक विसंकरित पी जेड कक्षक होता है, जो कि कौन सा बंध बनाता है, बाद में पाई बंध बनाता है। यहाँ तीनों sp2 संकरित कक्षक एक दूसरे से 120 डिग्री के कोण पर एक तल में और विसंकरित मतलब जो कि संकरण में भाग नहीं ले रहा पीजेड कक्षक, इस तल के क्या पाया जाता है, लंबवत पाया जाता है। यहाँ देखिए जो कार्बन है ये बीच में है, इसके ये तीन कक्षक आपस में sp2 संकरित है और ये जो पी जेड है इनके लंबवत है जो कि असंकरित है, जो आपस में है अभी पार्शियली अतिव्यापन करके पाई बंद बना रहे हैं। और ये सब कौन से बंद बना रहे हैं, सिग्मा बॉन्ड बन रहा है। यहाँ हाइड्रोजन का तो एस और कार्बन के sp2, तो इसमें किस प्रकार का संकरण है, S S P two. S P two किस कौन से कक्षक हो जाएंगे, कार्बन के, और एस कक्षक किसका हो जाएगा, हाइड्रोजन का। इस तरीके से इनमें sp2 संकरण पाया जा रहा है। अब हम आगे बात करते हैं एसपी संकरण अथवा रेखिक संकरण अथवा विकर्णी संकरण, मतलब इसको हम लीनियर हाइब्रिडाइजेशन और डायगोनल हाइब्रिडाइजेशन भी कहते हैं। एस और पी, इसमें एक एस कक्षक और दो पी कक्षक क्या होते हैं, आपस में ऊर्जा का वितरण करके दो नए एसपी संकरित कक्षक बनाते हैं, जो कि ऊर्जा तथा आकृति में समान होते हैं। और ये दोनों एसपी संकरित कक्षक आपस में ऑब्वियसली 180 डिग्री के कोण पर रेखिक रूप से अभिविन्यासित होते हैं। दो कक्ष अगर आपस में हो रहे हैं तो 180 डिग्री पे होंगे, तभी इनके बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस होगी, और इसे रैखिक अथवा विकर्णी संकरण भी कहते हैं। एथाइन की बात करें, एथाइन इसका एग्जाम्पल है, ये देखिए, ये एथाइन की बात करें तो यहाँ पर ये एस कक्षक तो किसका हो गया, हाइड्रोजन का, और ये जो कक्षक हो गया एसपी कक्षक, या ये एसपी कक्षक किसका हो गया, कार्बन का। ये आपस में क्या है, एक दूसरे से 180 डिग्री के एंगल पर है। और ये जो बाकी के जो पी एक्स और पी वाई कक्षक है इसके क्या होते हैं, लंबवत होते हैं, जो कि पार्शियली अतिव्यापन करके क्या बनाते हैं, पार्श्विक अतिव्यापन करके पाई कक्षक बनाते हैं और इसकी सिलेंड्रिकल आकृति होती है, यानी बेलनाकार आकृति होती है। तो देख लिए एक बार इसकी लैंग्वेज पढ़ लेते हैं अपन। एथाइन में प्रत्येक कार्बन परमाणु के पास दो एसपी संकरित कक्षक होते हैं जो आपस में 180 डिग्री कोण पर व्यवस्थित होते हैं। प्रत्येक कार्बन पर दो विसंकृत पी एक्स तथा पी जेड कक्षक भी होते हैं। विसंकृत पी वाई तथा पी जेड कक्षक परस्पर एस पी संकृत तल के लंबवत अभिविन्यसित होती है। हमने देखा भी डायग्राम में। प्रत्येक कार्बन का एक एक एसपी संकृत कक्षक एक ही कक्ष पर अतिव्यापन कर दोनों कार्बन परमाणु के मध्य सिग्मा बंध बनाता है और प्रत्येक कार्बन पर शेष बसा एक एसपी संकृत कक्षक हाइड्रोजन परमाणु के वन एस कक्षक से अतिव्यापन कर सिग्मा बंध बनाता है। एक कार्बन के पी वाई तथा पी जेड कक्षक दूसरे कार्बन के पी वाई तथा पी जेड कक्षकों के से पी वाई पी वाई तथा पी जेड पी जेड संपार्श्विक अतिव्यापन कर के दो पाई बंध बनाते हैं। जैसा कि हमने इसमें इस डायग्राम में देख लिया है, यहाँ पर ये जो कार्बन है इसका एक एसपी कक्षक हाइड्रोजन के एक एस कक्षक से अतिव्यापन करके सिग्मा बंध तथा दूसरा एसपी कक्षक दूसरे कार्बन के एसपी कक्षक से अतिव्यापन करके दूसरा सिग्मा बंध बनाता है और दूसरे कार्बन का ये एसपी कक्षक दूसरे हाइड्रोजन के एस कक्षक से अतिव्यापन करके सिग्मा बंध बना रहा है। इस तरीके से तो ये सिग्मा बंध बन गए। अब इस कार्बन के पी एक्स और पी वाई कक्षक दूसरे कार्बन के पी एक्स और पी वाई कक्षक से संपार्श्विक अतिव्यापन कर रहे हैं और आपस में क्या बना रहे हैं, ये आपस में पाई बंध बना रहे हैं। इस तरीके से इसमें सिग्मा और पाई बंध का निर्माण हो रहा है और इसकी आकृति किस तरीके की होती है, सिलेंड्रिकल यानी बेलनाकार। इस तरीके से आज हमने संकरण के बारे में देखा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।